प्रतापगढ़ में ब्राह्मण अपनी उपेक्षा से BJP शीर्ष नेतृत्व से नाराज नजर आ रहे हैं। जिले में ब्राह्मण मतदाताओं की संख्या अधिक देखते हुए लोग ब्राह्मण प्रत्याशी उतारने की मांग कर रहे हैं। इतना ही नहीं, हजारों की संख्या में इकट्ठा होकर ब्राह्मणों ने BJP शीर्ष नेतृत्व को चेतावनी दी कि अगर पार्टी ने प्रतापगढ़ से ब्राह्मण प्रत्याशी नहीं उतारा तो वो BJP को वोट नहीं देंगे। कई गांवों के ब्राह्मणों ने इकट्ठा होकर BJP हाईकमान से ब्राह्मण प्रत्याशी उतारने की मांग की है। ब्राह्मण समाज के लोगों का कहना है कि प्रतापगढ़ में साढ़े चार लाख से अधिक ब्राह्मण मतदाता हैं। ऐसे में अगर किसी ब्राह्मण को BJP अपना उम्मीदवार बनाती है तो जीत सुनिश्चित है।
प्रतापगढ़ की सीट अभी तक BJP ने घोषित क्यों नहीं किया है? उसका एक मुख्य कारण है कि प्रतापगढ़ सबको मालूम है, ब्राह्मण बहुल क्षेत्र है और इसके अच्छे अच्छे प्रत्याशी जो है मैदान में हैं, लेकिन पता नहीं शीर्ष नेतृत्व तो क्यों नहीं निर्णय ले पा रहा है। और तरह तरह की अफवाहें, सूचनाएं आ रही हैं कि यहाँ से ब्राह्मण जीत ही नहीं सकता है। क्या हम पंडित मुनेश्वर दत्त उपाध्याय को भूल सकते हैं? पंडित राम नरेश को हम भूल सकते हैं, जिन्होंने अपने बलबूते यहाँ प्रतापगढ़ में ब्राह्मणों का और हिंदुत्व का एक झंडा लहराया था।
मैं पार्टी शीर्ष नेतृत्व को यह बताना चाहता हूं कि पार्टी भस्मासुर का काम ना करे। यहाँ पे ब्राह्मण वोटर साढ़े चार लाख से अधिक मतदाता हैं और सभी का सम्मान करते हुए यहाँ ब्राह्मण प्रत्याशी ही दें, नहीं तो बहुतायत वोट महागठबंधन को जाएंगे, जिससे कि महागठबंधन यहाँ मजबूत हो जाएगा, जो राष्ट्र के लिए हितकारी नहीं होगा।
वहीं ब्राह्मण के विरोध को देखते हुए BJP के स्थानीय नेता भी परेशान नजर आ रहे हैं। अब देखना ये होगा कि ब्राह्मणों के विरोध के बाद पार्टी क्या फैसला लेती है। Punjab Kesari टीवी के लिए प्रतापगढ़ से ब्रजेश मिश्रा की रिपोर्ट।